SelectionMind online academy में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ सवालों की। सिंधु सभ्यता निम्न में से किस युग में पड़ती है? साथियों, इसका उत्तर होगा आदि ऐतिहासिक। अब हम इन कालों की बात कर लेते हैं तो प्रागैतिहासिक काल जिस पर लिपि लेखन पद्धति नहीं प्राप्त हुई थी। जब लिपि और लेखन पद्धति ही नहीं थी तो उसे पढ़ा कैसे जाएगा? साथियों, प्रागैतिहासिक काल की ही हमारे यहाँ की भीमबेटका की गुफाएं हैं। आदि ऐतिहासिक की बात करें तो यहाँ पर लिपि और लेखन पद्धति तो थी, लेकिन ऐसी थी जिसे वर्तमान तक पढ़ा नहीं जा सका। आदि ऐतिहासिक में हड़प्पा और वैदिक काल शामिल हैं। ऐतिहासिक की अगर बात करेंगे तो ऐतिहासिक में लिपि भी थी, लेखन पद्धति भी थी और पढ़ा भी गया है, जैसे मुगल काल, दिल्ली सल्तनत काल, बौद्ध, जैन आदि। सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा क्या थी? साथियों, इसका जवाब होगा मांडा, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसे हम एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। ट्रिक है the I man soup, the I man soup. The से दैमाबाद और दक्षिण, आ से आलमगीरपुर और ईस्ट, मा से मांडा, एन से नॉर्थ, सु से सुतकांगे डोर, पा से पश्चिम। एक बार हम इसे फिर देख लेते हैं। आ से आलमगीरपुर, ई से ईस्ट, दा से दैमाबाद और दक्षिण, सु से सुतकांगे डोर, पा से पश्चिम, मा से मांडा और एन से नॉर्थ। सवाल है, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? साथियों, इसका जवाब होगा चन्हुदड़ो। अगर हम चन्हुदड़ो के उत्खननकर्ता की बात करेंगे तो ये हैं मैके और मजूमदार, जिसकी बात हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं। साथियों, अगर चन्हुदड़ो की हम नदी की बात करेंगे तो यह सिंधु नदी के तट पर स्थित है। आपको यह भी याद रखना है कि मनके के उद्योग के साक्ष्य चन्हुदड़ो और लोथल से ही प्राप्त हुए हैं। साथियों, वीडियो को रोककर ही आप इसका जवाब सोचेंगे। सवाल है, विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ था? इसका जवाब होगा मोहनजोदड़ो। यदि इस स्नानागार की हम बात करेंगे तो इसकी लंबाई थी 12 मीटर, चौड़ाई थी 7 मीटर और गहराई थी 3 मीटर। यदि भवनों की ही बात करें तो एक और भवन चर्चा में रहता है जो कि है अन्नागार। अन्नागार जो कि मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन था, इसकी लंबाई थी 45 मीटर और चौड़ाई थी 15 मीटर।
सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? इसका जवाब होगा कृषि। कुछ पुस्तकों में आपको व्यापार भी देखने को मिलता होगा, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का सिर्फ व्यवसाय था, ना कि मुख्य व्यवसाय, तो वह गलत है। रोपड़ के खोजकर्ता कौन थे? साथियों, खोजकर्ताओं को याद करने की ट्रिक हमने पिछली वीडियो में पढ़ी हुई है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो पहले उसे देख लें। इसका जवाब होगा यज्ञदत्त शर्मा। अगर हम रोपड़ की बात करेंगे तो रोपड़ पंजाब में है और आपको पता है पंजाब में सबसे प्रमुख नदी है सतलज, तो रोपड़ सतलज के ही तट पर स्थित है। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ? साथियों, इसका उत्तर होगा दैमाबाद, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। जम्मू कश्मीर की एक महत्वपूर्ण नदी है जिसका नाम चेनाब है। साथियों, दैमाबाद चेनाब नदी के ही तट पर स्थित है। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए थे? साथियों, इसका उत्तर होगा शेर। हम पशु की अगर बात करें तो हमें एक मुहर प्राप्त हुई जो कि एक सन्यासी की थी। इसके चारों तरफ हमें कुछ जानवर दिखाई देंगे, जैसे हाथी, बाघ, हिरण, भैंसा, गेंडा। साथियों, आप याद रखें यह बाघ है ना कि शेर। और इस मुहर को पशुपति नाम दिया सर जॉन मार्शल ने। मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या था? साथियों, इसका स्थानीय नाम मृतकों का टीला था। मोहनजोदड़ो की बात हम पहले ही कर चुके हैं, जैसे यहाँ पर सबसे बड़ा स्नानागार मिला, अन्नागार, पशुपति शिव की मुहर। साथियों, अब हम बात करेंगे मोहनजोदड़ो की नदी की, तो इसे हम एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। ट्रिक है लोभ रोष काला घर हरी सिंधु चमको। लोभ रोष काला, काला मतलब बुरा, लोभ रोष बुरी बात है। लोभ रोष काला घर हरी सिंधु चमको। ला से हो जाएगा लोथल, भा से भोगवा, रोपड़, सतलज, काला कालीबंगन, घर घग्गर। हा से हड़प्पा, रा से रावी। सिंधु नदी के तट पर चन्हूदड़ो, मोहनजोदड़ो, कोट दीजी। एक बार हम इसे फिर से देख लेते हैं। लोथल, भोगवा, रोपड़, सतलज, कालीबंगन, घग्गर, हड़प्पा, रावी, सिंधु के तट पर चन्हूदड़ो, मोहनजोदड़ो, कोट दीजी।
हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रणाली का पता किस स्थान से चलता है? साथियों, इसका उत्तर होगा धौलावीरा। यदि हम धौलावीरा के उत्खननकर्ता की बात करें तो यहाँ हम देख रहे हैं जल। जल मतलब वर्षा, वर्षा मतलब विष्ट। तो इसके उत्खननकर्ता का नाम है रवींद्र सिंह विष्ट। जेपी जोशी नाम भी इनके उत्खननकर्ताओं में आता है। और अगर हम धौलावीरा के नदी की बात करें तो यह लूनी नदी के तट पर है और स्थान है गुजरात। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस पर विश्वास करते थे? साथियों, इसका उत्तर होगा मातृ शक्ति पर। साथियों, यहाँ का समाज भी मातृसत्तात्मक था। हड़प्पा सभ्यता का समय क्या था? साथियों, इसका उत्तर होगा 2350 से 1750, जो कि डॉक्टर धर्मपाल के अनुसार है। अन्य ऑप्शन की बात करेंगे तो 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व ऋग्वैदिक काल का समय है और 1000 से 600 ईस्वी पूर्व यह उत्तर वैदिक काल का समय है। हड़प्पा कालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? इसका उत्तर होगा ग्रिड पद्धति, जिसे आप इस चित्र में भी देख सकते हैं। साथियों, यह उच्च टीला है और यह निम्न टीला है, जिसे आपने नगरों के विन्यास में भी पढ़ा होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है त्रिभुजाकार आकृति। साथियों, आपको पता है कि संपूर्ण मोहनजोदड़ो का आकार ही त्रिभुजाकार था, जो कि बारह निन्यानवे छः सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। किस स्थान से युगल समाधान या द्विशव संस्कार का प्रमाण मिलता है? साथियों, इसका उत्तर होगा लोथल। और लोथल की अगर हम बात करें तो यह है भोगवा नदी के किनारे स्थित है, जिसको हमने ट्रिक से अभी याद किया। अगर उत्खननकर्ता की बात करें तो उसे भी हमने पिछली वीडियो में ट्रिक के माध्यम से याद किया है। इसके उत्खननकर्ता का नाम है रंगनाथ राव। अगर लोथल में हम और बात करें साक्ष्यों की तो धान की भूसी के साक्ष्य और मन के उद्योग के साक्ष्य भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। और लोथल एक बंदरगाह नगर है। साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। हमने दो मिनट में करंट अपडेट की एक सीरीज चालू की है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। स्वस्थ रहें और पढ़ते रहें।